तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा martial universe season 6 episode 60 के नॉवेल को। तो अगर आपको हमारी इस वीडियो की एक्सप्लेनेशन पसंद आती है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपने हमारे पिछले किसी भी एपिसोड को मिस कर दिया है, चाहे वो season 4, season 5 and season 6 ही क्यों ना हो, तो एक बार चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर चेकआउट जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के आते हैं हमारी कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। विंड क्लाउड सेट के दो ट्रू जीनियस मैंगली और फैंगकुन ने डिसाइड किया था कि लिंगडोंग को कॉल ऑक्शन के बाद एकदम मार और कर राख बना देंगे, एकदम उसको मार डालेंगे, खत्म कर देंगे। उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है और हमें ऑक्शन डे का सीन दिखाया जाता है, जहां पर लिंगडोंग भी ऑक्शन वाले मतलब जगह पर पहुंच चुका होता है। ऑक्शन का गेट अभी खुला नहीं होता, इसलिए वो लोग बाहर ही खड़े होते हैं। और मतलब यहाँ पर बहुत सारे बंदे होते हैं, विंड क्लाउड सेट ऐसे बहुत बड़े बड़े सेट के बंदे आए होते हैं। और वहीं पर हमें चांग होंगलिंग को दिखाया जाता है। चांग होंगलिंग कुछ बंदों के साथ लिंगडोंग के पास आता है। गाइस चांग होंगलिंग वही था जो नहीं अर्थ लिस्ट में पहले फिफ्थ नंबर लाया था, बट लिंगडोंग ने सेकंड, मिस्टर डाउ ने ऐसे थर्ड फोर्थ को अचीव कर लिया था, तो उस बंदे का रैंक सेवन या एट हो गया था। वहाँ पर जो चांग होंगलिंग होता है वो लिंगडोंग के पास आता है। और गाइस मैं आपको पहले बता देता हूँ, चांग होंगलिंग ने बिना एक किसी एंशिएंट सेट की विरासत प्राप्त की है और चांग होंगलिंग भी एक लो लेवल के सेट से आया हुआ बंदा है, उसके पास भी कोई उतना ज़्यादा बैकग्राउंड नहीं है। बट यहाँ पर चांग होंगलिंग मतलब ज़्यादा उधर बंदों से पंगा वंगा नहीं लेता, एकदम आराम से शांति से रहता है। लिंगडोंग तो मतलब जहाँ जाओ वहीं लड़ाई यार, मतलब कहीं भी जा रहा है फालतू में लड़ाई मार ढाल एकदम काट कर उसी के बंदे पीछे पड़ जाते हैं। आ भाई तू एक लो लेवल का सेट का बंदा है, हम तेरे को ही मारेंगे। मतलब मेरे को समझ में नहीं आता ना, जहां पर भी लिंगडोंग जाएगा वहीं पर सारे बंदे उसी पर टूट पड़ेंगे, इसी को पहले मारेंगे। मतलब मतलब वहां पर अगर एक लाख भी बंदे होंगे ना, तभी वहां पर जो पावरफुल कल्टिवेटर होगा हम लिंगडोंग को घेर कर ही मारेगा। मतलब किसी को नहीं मारेगा, पहले लिंगडोंग को मारेगा, उसके बाद लिंगडोंग उसको मार डालेगा, खत्म बवाली हो जाता है। और वहीं पर जो चांग होंगलिंग होता है वो लिंगडोंग के पास आता है और कहता है कैसे हो लिंगडोंग भाई। वहाँ पर लिंगडोंग भी चांग होंगलिंग से बात करता है। चांग होंगलिंग से ना ही लिंगडोंग की दुश्मनी थी ना ही दोस्ती, वैसे लोग बात उत कर रहे थे। वहाँ पर चांग होंगलिंग लिंगडोंग से कहता है भाई मैं तुम्हें एक सजेशन देना चाहता हूँ, विंड क्लाउड सेट के जो टू ट्रू जीनियस है ना मैंगलिंग और फैंकुआन, वो देख रहे हो ना, वो दोनों बंदे काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हैं और वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और वो लोग पहले से ही निर्वाणा के लेवल फोर तक पहुंच चुके हैं। और ये दोनों बंदे मैंगली और फैंकुआन ये लोग हेवन लिस्ट में जा चुके हैं यार। तो मैं तुम्हें एक सजेशन देना चाहता हूँ कि तुम इस वांगजियांग सिटी को छोड़कर चले जाओ, तुम्हारे तुम अर्थ लिस्ट के सेकंड रैंक पर हो तो तुम किसी दूसरे सिटी से जाकर फाइट कर लो, मतलब यहाँ से सिटी ज़्यादा दूर नहीं है, तो यहाँ से चल जाओ, फालतू में इन लोग से पंगा उंगा मतलब मतलब बहुत ही ज़्यादा तुम्हें बड़ा नुकसान होना सकता है। वहाँ पर लिंगडोंग चांग होंगलिंग से कहता है तुम्हारे सजेशन के लिए धन्यवाद है, बट भाई जान रहे हो ना फालतू में मैं क्या जाऊँ यार, मतलब इस विंड क्लाउड सेट को देख लूँगा। वहाँ पर चांग होंगली कहता भाई तुम समझे नहीं। वहाँ पर लिंगडोंग कहता भाई तुम मेरी टेंशन मत कर यार, अरे यार मैं मामले को हैंडल कर लूंगा ना। दरअसल दो तीन दिन में ना अब निर्वाणा रैंकिंग भी होने वाली है, क्या मैं दूसरे सिटी जाऊं? ए यार विंड क्लाउड सेट वालों को भी देख लूंगा। वहां पर चांग होंगलिंग लिंगडोंग की तरफ देखता, मतलब लिंगडोंग बहुत ही ज्यादा एकदम बिंदास था। वहां पर चांग होंगलिंग समझ आता है कि लगता है लिंगडोंग के पास कुछ ना कुछ है, एकदम डेंजर लेवल का प्लान ही है। वहां पर चांग होंगलिंग कहता तो ठीक है भाई मैं तो चलता हूँ। उसके बाद वहां पर चांग होंगलिंग भी एकदम दूसरी जगह चला जाता है अपने दूसरे दोस्तों से बात करने के लिए। तभी वहां पर वो जो लड़की मेन्यू नहीं होती है वो भी आ रही होती है। गाइस मेन्यू बहुत ही ज़्यादा सुंदर है और इसके पास भी एक सुपर एम्पायर का बैकअप है। उस लड़की के साथ एक बंदा और आता है जिसका नाम होता है म्यूलिन, और ये बंदा लोन मून सेक्ट से था। गाइस लोन मून सेक्ट ना एक सुपर एम्पायर है। और गाइस इस वांगजियांग सिटी में ना चार सुपर एम्पायर प्रेजेंट है और कुछ लो लेवल के भी हैं, बट उनको हम लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे। पहला है आपका विंड क्लाउड सेक्ट, दूसरा है लोन मून सेक्ट, तीसरा है वान सेक्ट और जो चौथा है वह है लिन्यू सेक्ट। उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है जहाँ पर वो लड़की मैन्यू वह लिंगडोंग से बातें होते करती है और वहाँ पर लोन मून सेट की म्यूलिन का इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन भी करवाती है। और तभी हमें वहीं पर दिखाया जाता है वो जो विंड क्लाउड सेट के दोनों बंदे नहीं थे जिनका नाम मैंगली और फैंकुन था, वो लोग भी लिंगडोंग के जस्ट बगल से ही गुजरते हैं। वहाँ पर जो मैंगली होता है जिसके चेहरे पर कटोट लगा हुआ था, वह लिंगडोंग की तरफ देखकर एकदम मुस्कुराते, एकदम दांत फाड़ कर मुस्कुराते हुए कहता है, तेरे पास केवल आज ही की जिंदगी बची हुई है, जितना जीना है जी ले, एक बार ऑप्शन खत्म हो जाने दो ना, उसके बाद मैं तेरे को दिखाऊंगा कि हमारे सेट से पंगा लेने का अंजाम क्या होता है, एकदम मार डालूंगा, काट डालूंगा। तभी वहां पर जो मिस्टर डाउ होते हैं वह कहते हैं, अब ये कौन कुत्ता भौंक रहा है, लिंगडोंग तुम पीछे हटना थोड़ा सा, मैं इस कुत्ते को सबक सिखा दूं। अबे वो कुत्ते चल मैं तुझे चैलेंज करता हूँ। यह बात सुनकर वहां पर मेंगली काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है, कहता है साले तू मेरे को कुत्ता बोलेगा। वहां पर मेंगली अपनी तुरंत अपनी बॉडी से अपनी आभा को रिलीज करता है। आसपास के बंदे एकदम डर और जाते हैं और कहते हैं आज लगता है यहाँ पर लगता है ऑक्शन शुरू भी नहीं है, लड़ाई उड़ाई शुरू हो जाएगी। तभी ऑक्शन का गेट खुल जाता है। वहां पर जो मैंगली का दूसरा भाई फैंकुन होता है वह कहता है फालतू में भाई ऑक्शन स्टार्ट होने वाला है और इधर मैटर वोटर मत करो, इनको तो हम देखेंगे पहले बाद में, पहले चलो ऑक्शन में, पहले चलो ऑक्शन में, ऑक्शन मेन है, इस बंदे को तो मैं देख लूंगा। वहां पर मिस्टर डाव होते हैं वह कहते हैं हाँ चल सेंटीपीड नियर दिख रहा है कुत्ते का, इनका चुपचाप यहाँ से निकल। वहां पर मैंगली बहुत ही ज्यादा गुस्से में लिंगडोंग उंडो की तरफ देख कर जा रहा होता है और कहता है तुम दोनों तुम दोनों का जीवन मेरा है, मैं ही तुझे मारूंगा, अपने हाथों से एकदम कूट काट डालूंगा। उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है और ऑक्शन का हमें सीन दिखाया जाता है। एकदम सारे लोग जाकर अपने अपने ऑक्शन सीट पर बैठते हैं। वहीं पर लिंगडोंग, मिस्टर डाउ, टाइगर जवान, टाइटन और उसकी बहन सूरो और टाइटन की गर्लफ्रेंड सुकुई, ये सारे लोग जाकर बैठते हैं और ऑक्शन एकदम कुछ टाइम में शुरू भी हो जाता है। ऑक्शन जैसे शुरू होता है, ऑक्शन के बीच में मतलब एक बहुत ही बड़ी जगह खाली होती है, उसी जगह पर एक बंदा एंटर करता है। गाइस ये रेफरी होता है, बट ये कोई नॉर्मल रेफरी नहीं, मतलब ये जो ऑक्शन कराने वाला होता है, मैं इसे रेफरी बोल रहा हूँ, तो थोड़ा सा आप लोग इसको एडजस्ट कर लीजिएगा।
वहाँ पर गाइस वो रेफरी एंटर करता है और गाइस मैं आपको पहले बता देता हूँ, इस रेफरी का नाम शोंग टाई है और ये रेफरी कोई मामूली रेफरी नहीं है, बल्कि यह इस वांगजियान सिटी में सुपर सेक्ट द्वारा जिस बंदे को एकदम तैनात वैनात किया गया ना कि यहाँ पर ज़्यादा मामला वामला ना हो, वही बंदा है। सॉन्ग टाई बहुत ही ज़्यादा एक पावरफुल कल्टिवेटर है। सॉन्ग टाई ऑक्शन के बीच में आता है और वहाँ पर एक नियम वाली पर्ची निकालता है और उसमें पढ़ता है, इस ऑक्शन हाउस में दो नियम लगाए गए हैं। नियम यह है कि अगर ऑक्शन में आप किसी तरह की फाइट करते हैं तो पहले बार में मैं आपको निकाल दूंगा, मतलब इस ऑक्शन से उठाकर फेंक दूंगा। और फिर भी अपनी दादागिरियां दिखाते हैं और दोबारा यहाँ पर किसी से फाइट है या पर यहाँ पर कोई बखेड़ा वखेड़ा खड़ा करते हैं ना, तो इस बार मैं आपको जो निर्वाणा फाइट नहीं, निर्वाणा रैंकिंग की फाइट नहीं होने वाली है उससे बैन कर दूंगा और सीधे तुम्हारे मतलब सेक्ट वापस भेज दूंगा, लड़ते रहना निर्वाणा रैंकिंग में। गाइस यहाँ पर ये जो सॉन्ग टाई रेफरी है बहुत ही ज़्यादा डेंजर है। सॉन्ग टाई की बातें सुनकर सारे लोग हाँ में सिरे लाते हैं। वहाँ पर मतलब यहाँ पर ऐसा कोई भी सुपर एम्पायर भी नहीं था जो सॉन्ग टाई से पंगा उंगा ले सके। सॉन्ग टाई के पास बहुत ही ज़्यादा डेंजर लेवल के राइट्स थे। अगर वह उन शक्तियों का इस्तेमाल करेगा, मतलब उन सभी राइट्स का यूज़ करेगा ना, तो पक्का ही वह किसी भी बंदे, चाहे वह सुपर एम्पायर के हो या कोई भी, उस बंदे को सीधे निर्वाणा रैंकिंग से एकदम हटा उठा सकता है कि फाइट वे उठवे नहीं करोगे। उसके बाद सॉन्ग टाई बोलता है चलो चलो अब ये सब हो गया, नियम एकदम बता दिया, अब चलो ऑक्शन शुरू करता हूँ। वहाँ पर जो सॉन्ग टाई होता है वो सभी बंदों को एक बार देखता है, फिर उसकी नज़र मिस्टर डाउ की तरफ मुड़ती है। जैसे वो मिस्टर डाउ को तरफ देखता है ना, उसकी बॉडी में एकदम कंपन हो जाती है, क्योंकि उसे पता चल जाता है कि मिस्टर डाउ की बॉडी में जो पावर है ना वो बहुत ही ज़्यादा डेंजर लेवल की है। सच में आखिर ये बंदा है कौन। वहाँ पर जो सॉन्ग टाई होता है वो मिस्टर डाउ की तरफ देख रहा होता है। वहाँ पर जो लिंगडोंग होता है वो मिस्टर डाउ से पूछता है, मिस्टर डाउ कहीं इस बंदे को शक तो नहीं हो गया? वहाँ पर मिस्टर डाउ बोलते हैं अरे नहीं नहीं, इस बंदे को ऐसा फील हुआ है कि मेरी बॉडी में काफ़ी ज़्यादा डेंजर लेवल की पावर है। अगर सुपर सेट के पेट्रियाच और ट्रियाच भी आ जाए ना, तभी वह मुझे नहीं इस रूप में नहीं देखकर बता सकते कि मैं एक इंसान नहीं हूँ, बल्कि मैं हेवनली सेलेस्टियल डेमन मार्टिन हूँ। उसके बाद हमें रेफरी सॉन्ग टाई की तरफ दिखाया जाता है। वहां पर सॉन्ग टाई बोलता है चलो ऑक्शन का पहला सामान लाया जाए। ऑक्शन का जो पहला सामान लाया जाता है वह सोल पीक स्वाड होती है। रेफरी सॉन्ग टाई बताता है यह एक सोल पीक स्वाड है जो काफी ज्यादा डेंजर लेवल की एक स्वाड है। इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है वो तीन लाख निर्वाणा पिल्स है और इसके फायदे भी बहुत ज़्यादा डेंजर डेंजर है। वहाँ पर सॉन्ग टाई इस स्वाड के बारे में सबको बताता होता है और ऑक्शन स्टार्ट कर दिया जाता है। कुछ टाइम में एक बंदा खरीद लेता है।
इस स्वॉर्ड को एक बंदा पाँच लाख निर्वाणा पिल्स में खरीद लेता है। और गाइस कुछ टाइम ऑप्शन ऐसे और चलता है, तभी वहाँ पर जो रेफरी होते हैं वो नेक्स्ट आइटम लाते हैं, सॉन्ग टाई कहते हैं, जो नेक्स्ट आइटम है वो है बैलेंस स्पिरिट फ़ूड और इसकी जो शुरुआती कीमत है वो दस लाख निर्वाणा पिल्स है और वो बैलेंस स्पिरिट फ्रूट की कुछ खासियत वसियत भी बताते हैं। तभी मिस्टर डाउ लिंगडोंग से बोलते हैं, लिंगडोंग ये जो फ्रूट है ना वो काफ़ी ज़्यादा तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद होने वाला है। अगर तुम इस फ्रूट को पा लेते हो तो जो टाइटन की बहन सूराओ की बॉडी में नहीं आत्मा प्रतीक वाला सिंबल है, मतलब आत्मा प्रतीक है, उसकी पावर को मैं बहुत ही बढ़िया से कंट्रोल करवा सकता हूँ सूराई से, और सूराई को ना उस आत्मा प्रतीक की पावर को एब्जॉर्ब भी करवा सकता हूँ, जिससे सूराई काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लड़की बन जाएगी। बट वहाँ पर जो सूराओ की बहन टाइटन होती है वह कहती है नहीं भाई लिंगडोंग ये काफ़ी ज़्यादा महंगा है। वहाँ पर टाइटन भी बोलता है हाँ लिंगडोंग भाई ये काफ़ी ज़्यादा महंगा है यार, दस लाख निर्वाणा पिल्स काफ़ी बड़ी एक रकम होती है, इतना तो मेरे पास है ही नहीं। वहाँ पर लिंगडोंग बोलता है अरे तुम चिंता मत करो। उसके बाद जो लिंगडोंग होता है वो बोली लगाता है ग्यारह लाख निर्वाणा पिल्स। दरअसल बैलेंस स्पिरिट फ़ूड में ना बहुत ही कम बंदों को इंटरेस्ट था, क्योंकि कोई भी अपना ऐसा निर्वाणा पिल्स फालतू में उड़ाना नहीं चाहता था, क्योंकि ऑक्शन में अभी बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े ट्रेजर्स आने वाले हैं, फालतू में ऐसे ऐसे ट्रेजर के लिए कोई पैसा जल्दी नहीं उड़ाना चाहता था। वहाँ पर कुछ बंदे ऑक्शन में उसकी बोली तो लगाते हैं, बट वो लोग भी बारह लाख पर जाकर रुक जाते हैं। वहाँ पर लिंगडोंग फाइनल बोली लगाता है तेरह लाख निर्वाणा पिल्स। तो वहाँ पर जो रेफरी सॉन्ग टाई होते हैं वह कहते हैं कोई और बोली लगाना चाहता है। तभी वहाँ पर जो विंड क्लाउड सेक्ट का वो जो फैंकुन नहीं होता है वो फैंकुन बोलता है हाँ चौदह लाख निर्वाणा पिल्स है। सारे बंदे भी एकदम शौक में फैंकुन की तरफ देखते हैं। वो लोग कहने लगते हैं ये फैंकुन को इस बैलेंस स्पिरिट फ़ूड की मतलब कोई भी जरूरत वरूरत नहीं है, ये फालतू में इस बैलेंस स्पिरिट फ़ूड का प्राइस बढ़ा रहा है और वो जानता है कि लिंगडोंग इस फ्रूट के लिए मतलब अच्छी कीमत, अच्छी खासी कीमत गंवा सकता है। वहाँ पर जो लिंगडोंग भी होता है वो भी इस फैंकुन की मतलब जो चालाकी वालाकी है ना वो समझ रहा था, बट लिंगडोंग को किसी भी हालत में यह बैलेंस स्पिरिट फ़ूड चाहिए था। लिंगडोंग वहाँ पर सोलह लाख की बोली लगाता है, फैंकुन सत्रह लाख की बोली लगाता है और फाइनली वहाँ पर लिंगडोंग बीस लाख की बोली लगाकर इस बैलेंस स्पिरिट फ़ूड को खरीद लेता है। वहाँ पर जो मतलब फैंकुन होता है वह लिंगडोंग की तरफ देखकर हंसते हुए कहता है लो और मुझसे पंगा लो। वहाँ पर लिंगडोंग कहता है अच्छा बेटा अभी मैं तेरे को देखता हूँ। वहाँ पर जो फैंकुन था ना उसकी वजह से लिंगडोंग को ये बैलेंस स्पिरिट फ़ूड मतलब दोगुनी दाम में खरीदना पड़ा था। इस इस बैलेंस स्पिरिट फ़ूड में ना किसी को मतलब उतनी ज़्यादा दिलचस्पी नहीं थी, इसीलिए बाकी एम्पायर्स के जितने भी लोग थे वह इस बैलेंस स्पिरिट फ़ूड पर ज़्यादा पैसा वैसा नहीं उड़ाने वाले थे।
बट आप लोग जान रहे हैं कि विंड क्लाउड सेक्ट लिंगडोंग की दुश्मनी है, इसलिए फैंकू ने प्राइस बढ़ा दिया। वहाँ पर आसपास के बंदे बातें करने लगते, फैंकू तो बहुत ही ज़्यादा डेंजर आदमी मतलब बहुत ही ज़्यादा घटिया उटिया आदमी निकला है। वहाँ पर लिंगडोंग देखता है, चलो कोई ना, मैं सूराव के लिए तो इतना खर्च कर ही सकता हूँ। वहाँ पर टाइटन बोलता है, भाई इसकी वजह से तुम्हें काफ़ी बड़ा मतलब कीमत चुकाना पड़ गया। वहाँ पर लिंगडोंग बोलता है, अरे इस छोटी मोटी कीमत है यार, चलो इतना तो चलता रहता है। उसके बाद थोड़ा सा ऑप्शन आगे और बढ़ता है और वहाँ पर एक और आइटम लाया जाता है जो होता है जो होता है मिड लेवल की सोल मार्शल आर्ट टेक्निक है, जिसका नाम था डेसोलेट वाइल्ड क्लाउड चार्ज। वहाँ पर जो रेफरी सॉन्ग टाई होते हैं वह कहते हैं इसका जो स्टार्टिंग प्राइस है वो तीन मिलियन है, तो बोली लगाना शुरू कीजिए। वहाँ पर कुछ बंदे बोलते हैं तीन मिलियन एक लाख, कुछ बंदे बोलते हैं तीन मिलियन दो लाख, तीन कुछ बंदे बोलते तीन मिलियन तीन लाख। वहाँ पर अभी भी लोग अपना पैसा सेव कर रहे थे क्योंकि उन्हें इस ऑक्शन का सबसे ज़्यादा डेंजर डेंजर एकदम बहुत ही ज़्यादा वो डेंजर हाई लेवल का ट्रीजर नहीं है, उस पर पैसा खर्च करना चाहते हैं, इसीलिए लो अपना अपना पैसा सेव कर रहे हैं और फालतू चीज़ों पर ज़्यादा पैसा वैसा नहीं उड़ा रहे हैं। यहाँ पर जो सुपर एम्पायर है ना, वो लोग इस मिड लेवल की मतलब सोल मार्शल आर्ट टेक्निक में उतने ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है जो एकदम टॉप के बंदे हैं। कुछ बंदे इधर उधर लगा रहे थे क्योंकि वो लोग जानते थे कि वो लोग इस ऑक्शन में सबसे ज़्यादा रेयर आइटम तो खरीद नहीं पाएंगे, तो ऐसी टेक्निक से उन लोग के लिए बढ़िया होती है। तभी वहाँ पर लिंगडोंग फाइनल बोली लगाता है तीन ला, तीन मिलियन पाँच लाख। आसपास के बंदे भी लिंगडोंग की तरफ देखते हैं और कहते हैं मुझे विश्वास नहीं होता, एक लो लेवल के सेट से आया हुआ बंदा सच में इतनी बड़ी बड़ी बोलियां लगा रहा है। तभी विंड क्लाउड सेट जब फैंकुन होता है ना, वो बोलता है चार मिलियन। वहां पर लिंगडोंग एकदम गुस्से में फैंकुन की तरफ देखता है। आसपास के बंदे भी कहते हैं लो ये फैंकुन फिर से लिंगडोंग को परेशान करने के लिए आ गया। वहां पर लिंगडोंग बोलता है चार मिलियन दो लाख। तभी वहां पर जो फैंकुन होता है वह कहता है चार मिलियन पाँच लाख। लिंगडोंग बोलता है चार मिलियन छह लाख। फैंकुन बोलता है चार मिलियन आठ लाख। लिंगडोंग बोलता है चार मिलियन नौ लाख। तभी वहां पर जो फैंकुन होता है वो बोल देता है पाँच मिलियन पाँच लाख। वहां पर फैंकुन सोच रहा था कि लिंगडोंग इस चीज में मतलब इस मिड लेवल की सोल मार्शल आर्ट टेक्निक में काफी ज्यादा इंटरेस्टेड है। वहां पर फैंकुन इस चीज में उतना इंटरेस्टेड नहीं था, बट वह इस चीज का प्राइस बढ़ाते जा रहा था ताकि लिंगडोंग के एकदम माँ बहने को इस चीज को खरीदने में। बट वहां पर जैसे ही ना फैंकुन ने पाँच मिलियन पाँच लाख बोला था, वहां पर लिंगडोंग चुपचाप बैठ जाता और कहता है भाई तू खरीद ले। यह बात सुनकर एकदम फैंकुन एकदम मतलब एकदम उसका फट उठ जाता और कहता है क्या तू इसके आगे बोली वोली नहीं लगाने वाला है। वहां पर लिंगडोंग बोलता है नहीं नहीं भाई मेरे पास इतना पैसा नहीं है। वहां पर लिंगडोंग के चेहरे पर एक बहुत ही बड़ी मुस्कान थी, मतलब यहाँ पर लिंगडोंग खेल गया। फालतू में लिंगडोंग को भी यहाँ पर इस मार्शल आर्ट टेक्निक में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि ये मार्शल आर्ट टेक्निक उतना ज़्यादा खास नहीं थी। उसने तो जैसे नहीं वो फैंकुन ने प्राइस बढ़ा था तो लिंगडोंग को जो बैलेंस स्पिरिट फूड था वो थोड़ा महंगा मिल गया था। वहाँ पर लिंगडोंग ने भी यहाँ पर चाल चल दिया और यहाँ पर ये जो सोल मार्शल आर्ट टेक्निक है जिसकी कीमत 3.5 मिलियन थे उसे बढ़ाकर 5.5 मिलियन पर एकदम फैंकुन को खरीदवा दिया। फैंकुन की एकदम जल कर राख हो जाती है, आसपास के बंदे हंसने लगता है, कहते हैं ले बहुत ही ज़्यादा वो तीस मार खान बन रहे थे। लिंगडोंग ने उसकी भी मार ली। यह बात सुनकर ना फैंकुन की एकदम जल उल कर राख हो रहे, बहुत ज़्यादा गुस्से में वह लिंगडोंग को घूर घूर कर देख रहा होता है। वहाँ पर लिंगडोंग हंस रहा, वहाँ पर जो फैंकुन होता है वह रेफरी को निकाल कर 5.5 मिलियन निर्वाणा पिल्स देता है, बट उसके चेहरे पर जो दुखित भावनाएं थी ना वो बहुत ही ज़्यादा डेंजर लेवल की थी। वहाँ पर जो रेफरी सॉन्ग टाई होता है एकदम बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी से लिंगडोंग की तरफ देखता है और कहता है सच में मुझे नहीं लगा था कि यहाँ पर एक लो लेवल के सेक्ट से आया हुआ बंदा इतना ज़्यादा डेंजर लेवल का हिम्मत उम्मत करेगा, बोली वोली भी लगाएगा और वह सुपर एम्पायर से भी पंगा लेगा। मज़ा ही आ गया मेरे को भी देखने में। उसके बाद वहाँ पर थोड़ा सा और ऑक्शन आगे बढ़ता है और हमें दिखाया जाता है वहाँ पर एक चीज़ बाहर लाई जाती है जो एक बहुत ही बड़े कंकाल की हड्डी थी। आसपास एकदम बहुत ही ज़्यादा डेंजर प्रेशर फैला होता है उस कंकाल की हड्डी की वजह से। वहाँ पर मिस्टर डाउ उसे देखते हैं और कहते हैं ये तो हेवनली डेसोलेट काउ की हड्डियां हैं। लिंगडोंग ये जो बीस्ट है ना वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था एंशिएंट टाइम में। यह बीस्ट मानो तुम्हारा एंशिएंट टाइम का है। ये जो हड्डी जो भी बंदा रहा है ना वो बहुत ही ज़्यादा लकी और यहाँ पर ऑक्शन में लाकर बेच रहा है। सच में तुम्हें किसी भी हालत में ना इस चीज़ को खरीदना ही होगा। रेफरी सॉन्ग टाइप बोलते हैं ये जो बीस्ट की हड्डी लाई गई है ना वो एक एंशिएंट टाइम का बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बीस्ट है जिसका नाम हेवनली डेसोलेट काउ है। और इसकी हड्डी जिसको भी चाहिए ना बहुत ही बड़ी कंकाल की हड्डी थी गाइस। उसका स्टार्टिंग प्राइस है फाइव मिलियन निर्वाणा पिल्स, तो आप लोग बोली लगा सकते हैं। वहाँ पर लिंगडोंग बोलता है नहीं मिस्टर डाउ ये बहुत ही ज़्यादा महंगा है यार। नहीं mister Dao five million nirvana pills यानी पचास लाख निर्वाणा पिल्स यार बहुत ही ज़्यादा डेंजर है। वहाँ पर मिस्टर डाउ कहते हैं अरे तुम समझे नहीं, ये जो चीज़ है ना वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। हेवनली डेसोलेट काउ की जो हड्डियां है ना वो बहुत ही ज़्यादा डेंजर लेवल की हैं। अगर तुम इसे पा जाते हो तो तुम्हारे पास जो ब्लड सोल पपेट है ना उसकी भी पावर तुम इंक्रीज कर सकते हो। और पता नहीं मैं कितना मिनिमम मान लो ना मैं उसकी पावर को निर्वाणा लेवल फोर या लेवल फाइव तक इंक्रीज कर सकता हूँ। साथ ही साथ हेवनली डेसोलेट के हाउ की जब ब्लड लाइन को तुम एब्जॉर्ब कर लोगे ना तुम्हारे पास वो जो एंशियंट हेवनली डेमोनिक क्रोकोडाइल ने एक बार समन किया था गाइस लिंग लैटियन और उसका फाइट हुआ था तो लिंगडोंग ने मतलब वहां पर भी एक क्रोकोडाइल की मतलब छाया हुआ का समन किया था। वहां पर मिस्टर डाउ बोलते हैं हाँ हेवनली डीमन क्रोकोडाइल को तुम एक बार फिर से समन कर सकते हो और इस बार जो हेवनली डीमन क्रोकोडाइल समन होगा ना वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होगा, क्योंकि ये देखो हेवनली जो डिसोलेट काउ है ना उसकी बॉडी में ब्लड भी है, यानी उस ब्लड को पा जाओगे तो बहुत ही ज़्यादा डेंजर लेवल का हेवनली डेमन क्रोकोडाइल को एकदम समन कर पाओगे। इस बार जो हेवनली डेमन क्रोकोडाइल समन होगा ना उसकी पावर शायद निर्वाणा के लेवल फाइव पर होगी।
तो ये बात समझ लो, तुम्हारे पास एक और तुरुप का पत्ता होगा जिसका उपयोग करते निर्वाणा बैटल में काफी बढ़िया से रैंकिंग वैंकिंग ला सकते हो। साथ ही साथ तुम्हें विंड क्लाउड सेट वालों की माँ बहनें कर सकते हो। वहाँ पर लिंगडोंग जैसे सुनता है कि वह एक बार हेवनली क्रोकोडाइल, जो डीमन क्रोकोडाइल नहीं लिंगडोंग समन करता है, उसकी पावर को एकदम नेक्स्ट लेवल तक पहुंचा कर समन किया जा सकता है। साथ ही साथ उसके ब्लड सोल पपेट की भी पावर को इंक्रीज किया जा सकता है ना। वो काफी ज्यादा खुश होता जाता और कहता मिस्टर डाओ तब तो मैं इस हड्डी को जरूरी खरीदूंगा। गाइस यहाँ पर पिल्स की दाम बहुत ही ज़्यादा था। एक मतलब एक सुपर एम्पायर का बंदा थोड़ा सा हिम्मत करके 5.1 लाख निर्वाणा पिल्स बोलता है, बट जब उसने ये बोला था ना तो उसका मुंह भी कांप गया था। मतलब उसने बोल तो दिया था बट वह कहीं ना कहीं चाह रहा था कि वह इस चीज़ को ना खरीदे। अब बोल दिया तो अगर उसे सेल कर दिया जाता ना, मतलब कोई भी एकदम बोली वोली नहीं लगा रहा था। वहाँ पर जो लिंगडोंग होता है वह फिर खड़ा होता और कहता है 5 मिलियन 2 लाख निर्वाणा पिल्स। जैसे ही वह बंदा जो पहले बोली लगाता है लिंगडोंग की बोली सुनता है उसके एकदम जी में जान आ जाता है और कहता है भाई तूने सही किया, तूने खरीद लिया, वरना तो मैं आज कंगाली हो जाता, फालतू में इस हड्डी को लेकर क्या करता। वहाँ पर जो रेफरी सॉन्ग टाई होते हैं वो लिंगडोंग की तरफ देखते हैं और कहते हैं सच में इस बंदे के पास काफ़ी बढ़िया नॉलेज है, यह बंदा बहुत ही चुन चुन कर चीज़ें खरीद रहा है। वहाँ पर जो रेफरी सॉन्ग टाई होते हैं वह कहते हैं कोई और भी बोली लगाना चाहता है, 5 मिलियन 2 लाख निर्वाणा पिल्स। आसपास के सारे बंदे विंड क्लाउड सेट के सॉन्ग टू वन फैंकुन की तरफ देखने लगते हैं। वो लोग फैंकुन की तरफ देख रहे थे कि फैंकुन भाई लिंगडोंग इस बार भी बोली लगाया, दाम बढ़ाओ। और गाइस आगे क्या होगा ये सब जानने के लिए आपको नेक्स्ट एपिसोड का वेट करना पड़ेगा। पेड टेलीग्राम चैनल पर पहले अपलोड हो चुका है 500 में पूरा लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन, तो अगर आप ज्वाइन करना है तो जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। आगे की वीडियो को देखने के लिए एकदम चैनल को लाइक चबाकर ठोक ठाक के एकदम तैयार रखें। Thank you, bye bye.